भारत के इस रहस्यमयी स्टेल्थ ड्रोन प्रोजेक्ट के बारे में किसी भी तरह की आधिकारिक बातें सामने नहीं आई हैं। भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय और इसे बनाने वाले डीआरडीओ ने भी स्टेल्थ ड्रोन घातक के इस परीक्षण पर किसी तरह का कोई बयान नहीं दिया है। कि 21वीं सदी के युद्धों का मानव रहित हवाई वाहन यानी यूएवी एक अभिन्न हिस्सा है। इस दशक में हुए सभी युद्ध संघर्षों में यूएवी के इस्तेमाल का चलन देखा गया है। युद्ध के एक निर्णायक हथियार के तौर पर यूएवी को बीते साल के आर्मीनिया और अजरबैजान के बीच हुए नागोर्नो कराबाख संघर्ष के दौरान पहचान मिल गई है, जिसमें युद्ध के मैदान पर ड्रोन पूरी तरह से हावी हो गए थे। यूएवी यानी ड्रोन तकनीक तक अब आतंकियों की भी पहुंच बनती जा रही है। इस साल की शुरुआत में भारत के जम्मू एयरफोर्स स्टेशन पर हुए ड्रोन हमले ने आतंकियों द्वारा यूएवी की मदद के जरिए मचाई जा सकने वाली तबाही और नुकसान के खतरे को लोगों के सामने ला दिया है। भारतीय सेना प्रमुख ने हाल ही में बताया था कि खतरा कितना गंभीर है। साथ ही भारत के यूएवी ड्रोन बेड़े को मजबूत करने की जरूरत पर बल दिया था। भारतीय सशस्त्र बलों ने इस अहम मुद्दे को समझते हुए इस पर आगे बढ़ना शुरू कर दिया है, जबकि देश में प्रभावी लड़ाकू ड्रोन बनाने के स्वदेशी प्रयास अभी भी प्रारंभिक चरण में हैं। इसका मतलब है कि भारतीय सेना इस दशक के अंत तक आयातित ड्रोन पर ही निर्भर रहेगी। The Eurasian times में छपी एक खबर में बताया गया था कि कैसे भारत ड्रोन और यूएवी के मामले में पाकिस्तान से कम से कम एक दशक और चीन से और भी ज़्यादा पीछे है। दरअसल सदाबहार दोस्त पाकिस्तान और चीन लड़ाकू ड्रोन समेत कई सैन्य प्लेटफार्मों और हथियारों को विकसित और पाने के लिए एक दूसरे के करीबी सहयोगी की भूमिका निभा रहे हैं। इस साल अगस्त महीने के बीच में स्टेल्थ विंग फ्लाइंग टेस्टेड यानी स्विफ्ट का परीक्षण दक्षिण भारत के कर्नाटक में चित्रदुर्ग एरोनॉटिकल टेस्ट रेंज में किया गया था। लेकिन इस मामले पर न ही भारत सरकार के रक्षा मंत्रालय और न ही डीआरडीओ ने कोई बयान जारी किया था। इस साल की शुरुआत में सेना दिवस 2021 के मौके पर भारतीय सेना ने 75 लड़ाकू ड्रोन के साथ स्वॉर्म ड्रोन तकनीक का सफलतापूर्वक प्रदर्शन किया था। इस प्रदर्शन में दिखाए गए 75 लड़ाकू ड्रोन्स लक्ष्यों की पहचान कर उन पर आत्मघाती शैली हमला करने में काबिल हैं। ये भारत के 1000 स्वॉर्म ड्रोन के लक्ष्य की दिशा में बढ़ाया गया एक बड़ा कदम था। वैश्विक सैन्य विशेषज्ञों ने भारत के इस कदम की तारीफ की थी, लेकिन ये भी कहा था कि यह एक प्रदर्शन था, न कि किसी ऑपरेशन में मिली कामयाबी। हालांकि भारत ने अपने इजरायली ड्रोन हरोप के बेड़े को भी विस्तार दिया है। माना जा रहा है कि इस बेड़े में करीब एक इजरायली ड्रोन हरोप जुड़ चुके हैं।
भारत ने आपातकालीन खरीद लीज के अंतर्गत अमेरिका से दो जनरल एटॉमिक्स एम क्यू नौ बी सी गार्डियन खरीदे थे। इसके प्रदर्शन से प्रभावित होकर भारतीय सशस्त्र बल तीन बिलियन डॉलर के अनुबंध के हिस्से के रूप में तीस एम क्यू नौ बी रीपर या प्रेडेटर बी लड़ाकू ड्रोन को शामिल करना चाह रहे हैं। माना जा रहा है कि ये सौदा जल्द पूरा हो सकता है, क्योंकि हाल ही में अपनी अमेरिका यात्रा के दौरान पीएम नरेंद्र मोदी ने जनरल एटॉमिक्स के सीईओ विवेक लाल से मुलाकात की थी।